और आये सबसे पहले बात करते हैं शीत उत्सफ की देखे नया साल आने वाला है लेकिन उससे पहले ही श्रमला में उत्सफ का शुभारम हो चुका है श्रमला में मिंटर कार्निबल मनाया जा रहा है और इस फेस्टिवल के रंग भी लोगों को भा रहे हैं जी और इस कार्निबल में कई तरह के कारेक्टरों मों का आयोचन होना है कलाकार भी एक से बढ़कर एक प्रस्तिती प्रेश कर रहे हैं पर्याटक इसका जम कर लुद्फ उठा रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ नए साल के स्वागत के जोर शोर से तयारियां दिखाई दे रही है शिमला में शीत उत्सो कलाकार सजा रहे हैं मेह फिल्म लोग उठा रहे हैं जम कर लुद्फ पहाडों की रानी शिमला नए साल के स्वागत के लिए सजधसकर न सिर्फ तयार है बलकि यहां विंटर कार्निवल शुरू भी हो चुका है कार्निवल के पहले दिन सोमवार को कलाकारों ने अपने प्रस्तूती से समा बान दिया शेहनाई की दुन और महिलाओं के नरित ने सभी का मन मुह लिया प्रिज मैदान पर क्रिस्मस के मौकर पर इस कार्निवल का मुख्य मंत्री सुख्यू इंदर सिंग सुख्यू ने शुभारंब किया जो नए साल पर अपनी ये शबाब पर होगा इस उत्सव में हर दिन नई नई प्रस्तूतियां लोगों को देखने को मिलेंगी करने के लिए इस परकार का योजन किया गया है अभी हमें एक और कहा है कि 20 दिस्तंबर से पांच जन्वरी तक हम आचल परदेश के जित्रे भी इटिंग ज्वाइंट्स है यानि कि अपनी मर्जी से वो पूरा दिमरात खुले रह तकते नय साल का जशन मनाने के लिए बड़ी संख्या में लोग हमाचल प्रदेश का रुख कर रही हैं शिमला में परड़को को किसी तरह के दिक्कत का सामना न हो इसका भी खास खयाल रखा जा रहा है विंटर कार्निवल से यहां के परेटर नुद्दियों को मजबूती मिलना लाजबी है लहाजा यहां परेटकों की सुख सुविधा पर पूरा ध्यान दिया जा रहा है सुमवार को मुख्यमंत्री ने यहां 156 मीटर के ढली सुरंग का भी घटन किया जो बहत आकरशक है हिमाचल में शिमला से लेकर मनाली और सोलन तक में परेटकों का पहुँचना जारी है ने साल के जश्ट को लेकर परेटक कितनी बड़ी तादाद में हिमाचल परदेश पहुँच रहे हैं शिमला और सोलन के बीच शोधी बेरियर से महेच 24 घंटे में 16,000 गाडियों के एंट्री हुई बड़ी संक्या में परेटक शिमला, सोलन, कसौली और चायल में पहुच भी चुके हैं वो यहां अभी खुबसूरती का दीदार करते हुए नए साल के जश्ट का इंदिजार कर रहे हैं बिरो रपोर्ट गुटनिस टुडे नया साल आने को है तो उसके स्वागत में देश के अलग-अलग हिस्सो में उत्सफ के रंग भी नजर आने लगे हैं हिमाचल में विंटर कार्निवल तो गुजरात में कांकरिया उत्सफ की धूम मच गई है आपको बता दे कि योट्सफ 25 से कथी इस दिसंबर तक चलेगा है जिसमें पूरे देश से आएक अलगार अपनी रंगा-रंग प्रसुती दे रहे हैं और दर्शकों का चौधवे संसकरण की इस बाद ठीम रखी गई है वसुधैव कुटुम्ब का वहीं जिस दिन यानी 25 दिसंबर को इस कार्निवाल का शुभारंब होता है उस दिन देश के पूर प्रधान मंत्री अटल बिहारी वाजपई का जन में दिवस भी है तो आज ये कार्णिवाल एक उत्सव का रूप यहां ले चुका है इस जोरान यहां आए कलाकार पूरे देश की सांस्कृतिक छटा को एक मंच पर पेश कर रही है अपनी अपनी रंगारंग पेश करश के जरीए ये कलाकार दर्शकों की खूप तालिया बटोर रही है वैसे कांकरिया फेस्टिवल का मकसद श्रमिक वर्ग के उत्थान का भी कमाना गया है इस वर्ग के बच्चों को ये करनिवाल अपना टैलेंट दिखाने का मौका भी दे रहा है इस दोरान 31 दिसंबर तक रोजाना रात में विकसित भारत संकल्प थीम आधारित लेजर शो भी आयोजित हो रहा है जिसके माध्यम से देश में चलाई जा रही कई महतुपोन योजनाओं के फाइदे के बारे में लोगों को अवगत किया जा रहा है करीब एक हफते तक चलने वाले कांकरिया का धिवल में सांस्कृते कला और कई सामाजिक यतिविदिया आईजित हो रही है आज कांकरिया उत्सव का आनंद लेने और नया साल मनाने के लिए दूर दराज से लोग यहां आ रहे है ब्यूरो रिपोर्ट गुड निस टुडे मौका न्यू यर के जश्ट में डूबने का है और अगर हसीन वादियों का साथ मिल जाए तो न्यू यर का सलिब्रेशन दुग ना हो जाए कुलू से लेकर मनाली तक और अटल टनल तक इन दिनों सेलानियों से गुलजार है मनाली में पारकिंग से लेकर होटल पूरी तरह से फुल हो चुके हैं गली गली सेलानियों से पटे पड़े हैं ऐसे में स्थानी कारूबारियों के चेहरे पर हुँ मुखसकाना रही है आखों को तरावट देने वाली बनमुहग वादियां पहाडों की शांदार खुपसूर्ती सैलानियों की बहार नए साल की जश्ट का चड़ा खुमार लगभग साल भर सैलानियों से गुजार रहने वाले इस अनूठे हिल स्टेशन पर आकर कुछ दिन गुजारने की तमन्ना हर किसी के दिन में रहती है यही वज़ा है कि हिमाच्वल के मनाली में सैलानियों की भीड लगी रहती है इन दिनों पर नजारा कुछ ऐसा ही है गुल्लू और मनाले की खुबसूरत बादियों में इन दिनों सेलानियों का मेला लगा हुआ है मनाले की सडकें और बाजार में मौजूद भीड बता रही है कि मनाली की हसीन वादियां इन दिनों सेलानियों से गुल जा रहे है मनाली के मौल रोड से लेकर अटल टनल और कुल्लू और रहतां तक प्रेटक पड़ी तादात में पहुँच रहे है आलम ये है कि कुल्लू में बीते दिन में पचास हजार से जादा गाडियों की एंट्री हुई है जबकि बीते दो दिन में करीब 40,000 गाडियां आटल टनल से गुजरी है जानकारी के मुताविक पिछले तीन दिन में मनाली में करीब देड़ लाख बैटकों की आवाजाही हुई है मनाली में दो इसकदर भीड है कि वहां की जरतर होटल हाउस फुल है लगभग 95% होटलों में सैलानी मौजूद है मनाली में बैटकों की बढ़ती तादाद से होटल कारवारियों के चहरों पर खुशी है कोविट के बाद एक लहर टूरिजम की भी आई थी जो की कोविट से सारे लोग फसे हुए थे उसके बाद दिसंबर में लहर वैसी आये थी इसी करके जैसे इस बार फ्लर्ट जाये थे तो मनाली के लिए बहुत ही गुड नीवज यह है कि इस बार भी क्रिस्मस और नीव एर के लिए लोग काफी रश में आये भले ही इस्थानिय कारोबारियों में खुशी के लहर दोड रही है लेकिन पुलिस महकमे के लिए पैटकों की तादाद बड़ी चनौती बनी हुई है मनाली की सडकों पर तो ट्राफिक है ही इसके साथ में अठल टनल जाने वाले रास्ते और मनाली आने वाले रास्तों पर भी जाम जैसे हालाद है ऐसे में पुलिस इस तरह के हालाद से नेपटने के लिए पूरी तरह तयार है तो आप भी तयार हो जाईए नए साल के जश्ने के लिए छुट्टियों और बर्थबारी के बीच नए साल की हमस्ती और हसीन वादियों का दिलकश नजारा आपके नीजियर सेलिबरेशन को दोगुना बना देगा मनमंदर अरोडा, मनाली, जुबनियोस टुड़े देखें, नए साल के जश्मी तयारिया तो खूब हो रही है, लेकिन देश के कई इलाकों में ठंड और कोहरे की परिशानी भी बनी हुई है दिली एंसियार, यूपी के कई शेहरों के साथ कुछ और राज्यों में भी घना कोहरा चा रहा है और इस घने कोहरे के बीच लोग अपने जरूरी काम निप्टाते हैं, लेकिन इसमें साथधानी रखना बेहर जरूरी है मसलन अगर आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं तो आपको सतरकता बरतनी होगी साल 2023 का आखरी महीना दिसंबर इस महीने मौसम की ये तमाम तस्वीरे खुदबया का रही है कि कैसे इन दिनों समूचा उत्तर भारत कोहरे की चपेट में है ठंड के साथ कोहरे की चादर में दिल्ली, घाजयबाद, पंजाब, श्रीनगर, मेरट, मुरादाबाद, कानपूर और आगरा समेत कई और इलाके भी लिप्ट हुए है ये साल का वो हिस्सा है, मौसम का वो पड़ाव है, जब दरसल पूरा उत्तर भारत कोहरे की चपेट में होता है और उसकी शुरुवाद देखने को मिल रही है, सुबह से ही, खासकर पंजाब, हर्याना, पश्चमे उत्तर प्रदेश, उत्तरी मध्य प्रदेश, दिल्ली, पूरा न्सियार उत्तर भारत में जगा भले ही अलग-अलग है, मगर कोहरे की तस्वीरे कमोवेश एक जैसी ही है उहरे के चलते सडकों पर गाड़िया मानो रेंग रही है, ऐसे में हाईवे पर एहतियातन जगा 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 चेतावनी वाले बोर्ड लगे हुए दिख रही है, जिनमें स्पीर पर नियंट्रून रखने और फॉग लैंप आन रखकर गाड़ी चलाने की सलाह दी जा रही ह हालांकि दिली में फिलहाल ठंड जादा नहीं है, बावजुद इसके वीजिबिलिटी कम होने से उड़ानों पर भी असर पड़ा है, यही नहीं कई ट्रेने भी कोहरे की वज़ह से अपने तैय समय से देरी से चल रही है मौसम विभाग भी आने वाले दिनों में ठंड और कोहरे को लेकर कुछ ऐसा पूर्वान वान जताया है लगले चार-पास दिन का अगर बात करते हैं तो खास प्लेन रीजिन्स में टेंपरचर का बहुत ज़्यादा चेंज नहीं आने वाली है क्योंकि कोई वेस्टन डिस्टरबेंस भी नहीं आ रही है जो एंटी साइकलोन बैठा हुआ है नौर्थ इंडिया के उपर वो अगले चार-पास दिन ऐसे ही बरकरार रहेगे मौसम विभाग की माने तो भले ही आने वाले कुछ दिनों तक मैदानी इलाकों में ठंड में कोई जाफा नहीं होगा मगर उचे पहाडिक शित्रों में वेस्टन डिस्टरबेंस के चलते कुछ बारिश और बरबारी होने की भी संभावना है फिलाल तो जो कोहरे की चादर उत्तर भारत में चाई हुई है उसको देखते हुए घर से निकलने की सूरत में हर किसी को एहतियाद बरतने की जरूरत पर ध्यान देना होगा दिली से आशितोष मिश्रा, प्यूश मिश्रा और नीतु जहा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट गूर्ड डूस टुडे बात आयोध्या में राम लिला के नए मंदिन में विराजमान होने की राम नगरी आयोध्या में प्रभूश्री राम की प्राहण प्रतिष्टा की तयारी चल रही है और इन तयारियों को जाचने पर रखने के लिए खुद प्रधान मंत्री मोदी 30 दिसमबर को आयोध्या पहुँच रहे है आपको बता दे कि अयोध्या आदमन पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के स्वागत के लिए भी खास तयारी की गई है प्रधान मंत्री इस दोरान अयोध्या को तो सौगात देंगे ही कई विकास पर्योजनाओं की नीद भी रखेंगे राम लला के भव स्वागत की तयारी 22 जनवरी को विराजेंगे अवद बिहारी राम नगरी में राम लला की प्राण रतिष्ठा से पहले आयोध्या को सजाया सवारा जा रहा है कोशिश यही है कि जब प्रभू श्री राम इतने बरसों बाद मंदिर में विराज है तो इस एतिहासिक आयोजन में कोई कमी ना रहे और इन्हीं तयारीयों को जाचने और परखने के लिए प्रधान मंत्री मोदी खुद 30 दिसंबर को प्रभू श्री राम की नगरी आयोध्या पहुंचेंगे यहां प्ये मोदी करीब 6,000 करोड रुपे की परियोजनाव को हरी जंडी दिखाएंगे इसके साथ ही प्ये मोदी आयोध्या में बन रहे भव्वे एरपोर्ट का भी उदगाटन करेंगे प्रधान मंत्री मोदी जब पहुंचेंगे इसी महिने के अंत में तो सबसे पहले वो एरपोर्ट पर पहुंचेंगे और उसका घाटन करेंगे हम आपको तस्वीरे दिखाएं कि यह वो आयोध्या का एरपोर्ट है जिसका इनाउग्रेशन प्रधान मंत्री मोदी करेंगे और इस एरपोर्ट को पूरी तरीकी से तयार किया जा रहा है जहाँ पर सौ से ज़्यादा उपर विमान भी आएंगे और इसके साथ साथ कई वी आईपी गेस्ट जो है प्राण पितिस्टा के समय इसी एरपोर्ट के जर्ये आयोध्या में प्रवेश करेंगे प्रधान मंत्री मोदी आयोध्या में राममंदिर की तर्स पर बने नए रिल्वेश स्टेशन को भी रामभक्तों को सौप देंगे और यहां से दो अमरिद भारत एक्सप्रेस और पाच वंदे भारत ट्रेन को भी हरी जंडी दिखाएंगे हम इस समय अयोध्या जंक्षन पर हैं साफ तरते यह वो अयोध्या का पुराना स्टेशन है जहां पर पहले से बना हुआ है और इसके दाई तरफ अकर आप देखेंगे तो अयोध्या का यह नया रिल्वेश स्टेशन तयार किया जा रहा है जिसका इनाउग्रेशन भी कही ना कि प्रधान मंतरी के हाँ तो होना है और साथ साथ नई ट्रेंड का संचालन भी यहां से किया जाएगा प्रभु शीराम अवध्पूरी में पधारने वाले हैं और उससे पहले आयोध्या में विकास की बयार बह रही है शहर की सूरत बदल रही है ऐसे में अब पिये मोदी के आध्मन को लेकर भी यहां स्तुरक्षा के लिहाज से तमाम इंतिजाम किये जा रहे हैं जहां पर आवश्यक्ता है अथरिक्त फोर्स की वहां पर लगाया जा रहा है जहां जहां पर तक्नीक का अधिक्तम समावेश करना हो चाहें वो द्रोन कैमरे के माध्यम से सरविलांस का हो चाहें वो सीसी टीवी कैमरों के उन्नत तक्नीकों के माध्यम से उसका पर विक्षन का उन सभी चीजों को हम लोग यहां पर कर रहे है रामनगरी में प्रधानमंत्री मोधी के स्वागत की जोड़दार तैयारिया है हाज बात ये है कि रामनगरी में प्रियर मोधी का स्वागत करने के लिए आयोध्या का मुस्लिम समुदाय भी पल के रिचाएं इदिजार कर रहा है हमारे परधान मंतरी अर्ध्या पे आ रहे हैं हमारे लिए हमारे समाज के लिए एक खुसी का पल है और तिवहार के रूप में हम लोग मनाएंगे और मानिने मोदी जी का हम लोग पुस पौर्चा करके उनका स्वागत करेंगे अभिनंदन करेंगे आयोध्या में प्रभुष्री राम के प्रांटतिश्था को लेकर देश भर में उत्साह है तो वहीं आयोध्या बासी भी प्रांटतिश्था के पहले पिधानमंत्री मोदी के स्वागत के लिए आतुर है लिहाजा आयुध्या में भव्य तयारी चल रही है और वो देन अब दूर नहीं जब रामलला भव्य मंदिर में विराजेंगे आयुध्या से आशी श्री वास्तव के साथ बिरो रिपोर्ट गुर्नियूस टुडे रामलला के स्वाकत को लेकि राम भक्तों का उत्सहा चरम पे है हरकोई भगवान राम को अपनी तरफ से उपहार देना चाता है इसलिए देश पर से उपहार अयुध्या बेजी जा रहे हैं मिल्कुल मिधिला से भी भगवान राम को उपहार स्वरूप स्वन कोदंड अर्पित किया जाएगा जैसे चिर्नाई के कारीगर त्यार कर रहे हैं इसके साथ ही जनकपुर धाम से प्राण प्रतिष्ठा के लिए चान्दी का पान वस्तर और मिष्ठान भी भेजा जाएगा अवत पूरी में आ रहे हैं प्रभू श्री राम देश भर में उत्सो और उल्लास राम लला की भव प्राण प्रतिष्ठा की तारीख जैसे जैसे खरीब आ रही है वैसे वैसे राम भक्तों में उत्सा पढ़ता जा रहा है और राम भक्त अपने अराध्य राम लला के भव स्वागत की तैयारियों में चुटे हैं हर कोई भगवान के प्रांध प्रतेष्ठा का साक्षी बनना चाहता है देश भर से राम भक्त प्रभू के स्वागत में अलग अलग उपहार अयोध्या भेज रही है जाहिर है अयोध्या का मिधिला से सद्यो पुराना समबंध रहा है ऐसे में भगवान राम के स्वागत में महावीर मंदर पटना की तरफ से राम लला को स्वन का कोदंड यानि की धनुषपान भेट किया जाएगा खास बात है कि चेन्नई के कारिगर मिधिला परंपरा से स्वन के कोदंड को बनाने में चुटे है जिसे प्रांपरतिष्था से पहले अयुध्या लाया जाएका इसके साथ ही राम लला की प्रांपरतिष्था के उस्व में उनके ननिहाल 36 और ससुराल जनकपूर धाम से भेजी कई समाक्रियों का भी उप्योग होगा इसके लिए मिधिला की तरफ से चांदी का पान, वस्त्र और मिश्ठान अयुध्या भेजा जाएगा जिसे राम लला की प्राण प्रतिष्ठा के दोरान राम लला को अर्पित किया जाएगा प्राण प्रतिष्ठा को लेकर देश भर में उत्सो का माहौल नजर आ रहा है वारा नसी में हो रही काशी तमिल संग्मम में भी श्री राम तरबार की अध्भुत लीला दिख रही है यहाँ लकडी से बनी भखवान राम की प्रतिमा की दिमांड पड़ गई है जसमें रामायन काल की अलग-अलग घटनाओं को दर्शाय क्या है साथ ही राम भक्तों को राम मंदिर का मॉडल भी खूब पसंदारा हर्ष रही है राम मंदिर का सिलान्यास हुआ है उस समय से राम के आधारित लिलाये का बहुत आड़र मिलने है जो की जितनी लुप्त हो गई थी कला अब वो हमारे आर्ट में लोग देखना चाहरे हैं काफी पसंद कर रहे हैं और यहां तमिर संगम में जब हम आये तो यहां से भी हमें राम दर्बार का और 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 भी राम जी का जो द्रिश्य है जैसे भरत मिलाब हुआ लचमर सकती हुआ यह सब आडल जो है मिल रहे हैं और काफी हमारी कला का विकास हो रहा है राम भक्तों का जोश और जजबा सात्वी हासमान पर है अयोध्या में भवे उत्सों की तैयारी लगभग पूरी हो चुकी है अब इंतसार सिर्फ भगवान राम के मंदर में विराजने का है अयोध्या से पनभीर सिंग, वारा नसी से प्रजेश कुमार के साथ पर रपोर्ट गुड नियूस टुड़ी अयोध्या में राम लला के प्रानपतिष्ठा की घड़ी जैसे जैसे करीब आती जा रही है देश भर में राम धुन परवान चड़ती जा रही है और हर कोई इस खड़ी का पेसबरी से इंतसार कर रहा है और राम के धुन में मग्द होने की तैयारी में है राम मेरे घर आएंगे राम मेरे घर आएंगे गली गली कूचे में भगवा लहराएंगे गली गली कूचे में भगवा लहराएंगे तेरा मंदिर सजाएंगे दर्स को भक्त खड़े राम लाला को बिठाएंगे दर्स को भक्त खड़े राम लाला को बिठाएंगे तेरी सूरत निहारेंगे तेरी सूरत निहारेंगे नया साल आने को ही है और ऐसे में हमारी यही दुआ है कि मायूसी रहे आपसे को सो दूर खुशियां और सफलता आपको मिले भरबूर तबी तो आप सभी के चैरे पर मुस्कुराहत लाने के लिए हम हमेशा लाते रहे हैं खुश खबरें जो आपको हर दिन एक नई उर्जा से भर दें तो इस एनरजी को बनाए रखते हुए कल फिर आएंगे बैठेंगे शाम पांच बजे चाय की चुस्कियों के साथ करेंगे गुड न्यूस पर चर्चा